आज मैं ऐसे नाश्ते की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो बनाने में बहुत कम समय लगेगा और खाने में बहुत ज़्यादा चटपटा होता है। तो व्रत में ज़्यादा कुछ बनाने का मन ना करे तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। सिर्फ पाँच मिनट के अंदर इस नाश्ते को बना सकते हैं। बहुत चटपटा और कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। जय माता दी फ्रेंड्स। तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले ले लिया है आलू। तो आलू को उबाल लिया है और उसे कद्दूकस कर लिया है। अब हमने ले लिया है sabudana. तो sabudana को भिगो दिया था पाँच से छः घंटे के लिए, जिससे कि अच्छी तरीके से sabudana फूल जाएगा। तो ये देखिए, तो जिसे मैश करने में काफ़ी आसानी होगी। तो आलू में हम sabudana को मिक्स कर देंगे। तो हमने एक कटोरी sabudana ले लिया है और दो आलू ले लिया था और दो से तीन हरी मिर्च काट कर डाल देंगे, जितना आपको तीखा खाना हो। तो हमने दो हरी मिर्च काट कर इसमें डाल दिया है। अब स्वाद के हिसाब से हमने नमक डाल दिया है। तो ये सेंधा नमक है, व्रत में खाने वाला नमक। और थोड़ा सा कूटी हुई काली मिर्च डाल देंगे फ्रेंड्स और थोड़ी सी धनिया डाल देंगे। अब इन्हें हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। हमने थोड़ा सा जीरा भी डाल दिया है। तो जो भी आप मसाले खाते हो इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए, हमने अच्छी तरीके से मैश करके इसे तैयार कर लिया है। अब एक प्लेट में थोड़ा सा घी लगा लिया है। तो आप चाहें तो इसे टिक्की के आकार में बना सकते हैं, तो लेकिन हम इस तरीके से जब बनाएंगे तो और भी इजी हो जाता है बनाना और काफ़ी कम समय लगता है। तो हमने प्लेट में इसे सेट कर दिया है। तो इस तरीके से आप इसे प्लेट में सेट कर दीजिए नीचे घी लगाकर और पाँच मिनट तक छोड़ देंगे। तो पाँच मिनट बाद इसे कट कर लेंगे तो अच्छी तरीके से ये प्लेट से निकल जाएगा। तो ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और काम हमारा आसान हो जाता है तो इस तरीके से बनाने में। तो ये देखिए हमने काट लिया है और चाकू की सहायता से हम एक पीस पहले निकाल लेंगे, उसके बाद सारे आसानी से निकल जाएंगे। आप चाहें तो ऐसे ही बड़े-बड़े इसे फ्राई कर लीजिएगा, लेकिन मैं थोड़ा सा और छोटा इसे कर रही हूँ। तो बीच से इसे फिर से कट लगा देंगे। तो ये देखिए कितनी आसानी से कितनी अच्छी पीसेस इसकी निकल रही हैं। तो इसी तरीके से हम सारे पीस को पहले काट कर रख लेते हैं नाश्ते को। तो एक बार ज़रूर आप भी बनाइएगा फ्रेंड्स, और अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सारा मैं इसी तरीके से पहले निकाल लेती हूँ, उसके बाद इसे फ्राई करेंगे। तो सिर्फ एक चम्मच घी में हम इतने सारे नाश्ते को फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा घी इसमें नहीं लगता है। अब हमने कढ़ाई में एक चम्मच घी डाल दिया है। तो घी जब गर्म हो जाएगा तो उसमें हम जितना एक बार में आ जाएगा उतना हम फ्राई कर लेंगे।
और हमने इस समय फ्लेम को मीडियम ही रखा है। मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो एक तरफ जब हल्का सा पक जाएगा तब इसे हम पलट देंगे। जब तक अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए एक साइड में तब तक इसे नहीं पलटेंगे, नहीं तो ये टूट जाएंगे। तो अब देखिए हमने इसे पलट लिया है, कितनी आसानी से पलट जा रहा है और कितना ज़्यादा क्रिस्पी ये बन रहा है। तो एक बार आप भी ट्राई करिएगा, सारा नाश्ता इसके आगे फीका लगने लगेगा। व्रत में कुछ चटपटा सा खाने का मन हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए दोनों तरफ से हमने उलट पलट कर क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लिया है और कितने कम घी में ये फ्राई हो रहे हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं कढ़ाई से। उसके बाद जो थोड़ा सा इसमें घी बचा हुआ है उसमें हम दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेंगे। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितनी आसानी से कितना चटपटा नाश्ता बनकर तैयार हो गया और कितना कम घी इसमें लगा है। तो दूसरा बैच भी मैं इसी तरीके से इसमें रख देती हूँ। अगर थोड़ा सा घी कम पड़ेगा तो हल्का सा और डाल देंगे। वैसे इतने घी में ये पक जाएगा अच्छी तरीके से। तो ये देखिए हमने दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आज की यह रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, क्योंकि इतनी आसानी से और कितना चटपटा नाश्ता बनाकर तैयार किए हैं। तो आप भी अपने घर पे इस तरीके से नाश्ता बनाइएगा और टमाटर की चटनी के साथ इसे सर्व करिए। तो टमाटर की चटनी के साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चटनी में हमने एक हरी मिर्च, थोड़ी सी धनिया की पत्ती और सेंधा नमक डाल दिया है और इसे चॉप कर लिया है टमाटर को। इसे हमने पीसा नहीं है, तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कितने ज़्यादा ये सॉफ्ट है अंदर से और ऊपर से उतने ही कुरकुरे होते हैं। और 5 मिनट के अंदर आप भी इस नाश्ते को बनाइएगा और एक बार अगर आप बना लेंगे तो बार-बार इस नाश्ते को बनाना चाहेंगे, ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो वीडियो अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. जय माता दी।